सो, मेरे पीछे वो बस स्टैंड है जहाँ पर लोग खड़े हैं, वो anpingfort का बस स्टैंड है और मैं anpingfort पहुँच गया हूँ। सो, ये जो है यहाँ का हिस्टोरिक पार्क है और सामने जो स्कूल है, पहले यहाँ पे ब्रिटिश कंसुलेट होता था। तो यहाँ पर इस एरिया का मैप है, इसमें anpingfort है, फोर्ट जीलैंडिया म्यूज़ियम है। तो आगे की तरफ मैं जाता हूँ। तो ये जो है पीछे anping tree house है और यहाँ पर टिकट काउंटर था, टिकट मैंने ले लिया है। सेवेंटी taiwan डॉलर्स जो हैं वो फॉरेनर्स के लिए हैं, ताइवानीज़ के लिए क्या है उन्होंने स्टैंडर्ड चाइनीज़ में लिख रखा है, तो समझ नहीं आया क्या है वो।
मैं anping tree house के एग्जीबिशन वाले हिस्से में जा रहा हूँ, जहाँ taiwan के ट्रेड से जुड़ा हुआ इतिहास दिया हुआ है। taiwan को फॉर्मोसा यानी कि ब्यूटीफुल आइलैंड पुर्तगाल पोर्टुगीज ने दिया था। यहाँ डच और स्पेनिश कॉलोनीज़ बनी थी सेवनटीन्थ सेंचुरी में। फिर मिंग डायनेस्टी के कोजिंगा नाम के रूलर ने उन्हें हटा दिया सोलह सौ बासठ में और साथ ही tainan का नाम एनपिंग कर दिया। सोलह सौ तिरासी में किंग डायनेस्टी आ गई। अठारह सौ पंचानवे में रिपब्लिक ऑफ फॉर्मोसा बना और तभी जापान ने यहाँ पर कब्जा कर लिया। उन्नीस सौ पैंतालीस में जापानीज रूल ख़त्म हुआ, रिपब्लिक ऑफ चाइना बना और ये सारा ऑक्यूपेशन जो है ट्रेड के लिए ही था। anping tree house की जगह पर ट्रेड एंड को नाम की कंपनी का वेयर हाउस था। नाइनटीन सेवेंटी नाइन में tainan की सिटी गवर्नमेंट ने इसे हेरिटेज प्रॉपर्टी में बदलना शुरू किया।
यहाँ जो है फोर्ट जीलैंडिया के बारे में दिया है। यहाँ जो है किंग पीरियड में जो ताइचिंग का मैप था वो है और यहाँ पर स्टोरी है फ्रॉम tainan टू एनपिंग। कोजिंगा का जो रूल था उसने जो है tainan का नाम एनपिंग में चेंज कर दिया। ये जो है प्रोशलिन वगैरह है जो ट्रेड में यूज़ होता था। वस्तु विनिमय पद्धति। अपर पार्ट में पूरी गैलरी है, मूवी चल रही है कि कैसे क्या हुआ। तो यहाँ पर पहले जो है वो एबोरिजिनल जो मतलब यहाँ के इंडिजिनस पीपल हैं वो रहते थे, उनका पूरा दिखाया हुआ है एबोरिजिनल। उस तरफ जो है ट्रेड हो रहा है।
बिल्डिंग जो है anping tree house कहलाती है। अब जो है मैं यहाँ से निकलता हूँ। ये जो है पीछे पूरा ट्री हाउस का फील आ रहा है। पीछे की तरफ उधर एक ब्रिज भी बना है, तो ब्रिज पर भी मैं जाऊँगा। सामने जो है कैफ़े है। इस जगह को देख के मन खुश हो गया, यहाँ आना जो है सही रहा। ये है यहाँ से व्यू। तो ये था व्यू पॉइंट, और अब यहाँ से मैं निकल कर देखूँगा अगर कुछ खाने को मिलता है तो खाता हूँ। ओ, ये सब इस चिड़िया से खेल रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने खा लिया, बटर टोस्ट था और कॉफ़ी ली थी। तो ट्री हाउस का कुछ हिस्सा मैंने नहीं देखा था, वो छूट गया था, तो अभी मैं कवर करने आया हूँ ब्रेकफास्ट के बाद। तो यहाँ पर एक इंफॉर्मेशन गैलरी भी है कि कौन कौन से पेड़ हैं, और ये जो है फाइकस माइक्रोकार्पा है। यहाँ पर कई सारी बरगद की प्रजातियाँ हैं, इंडिया, थाईलैंड, श्रीलंका की भी स्पीसीज़ हैं। और इस गैलरी का नाम है लीजेंड्स ऑफ बनियान ट्री, यानी बरगद के पेड़ों की गाथा।
tainan जो है कल्चरली बहुत रिच शहर है और इसको ढंग से घूमने के लिए आपको करीब तीन चार दिन चाहिए। और मुझे पहले इस बात का आइडिया नहीं था कि यहाँ पर इतना कुछ है देखने के लिए और ये जो मस्ट विजिट प्लेस है।
यहाँ एक गिफ्ट शॉप भी है।
要画视频的东西，要做出 The Taiwan 啊 Qing Dynasty。
एक चीज़ मुझे यहाँ पर अच्छी लगी वो है ये ज़मीन पर इस तरह से अट्रैक्शन पॉइंट्स को उकेरना। ये आपके भीतर क्यूरोसिटी, जिज्ञासा जगाता है। अब मैं जा रहा हूँ anping fort. मुझे दो लोग मलेशिया से मिले थे और उनमें से एवलिन मुझे स्ट्रीट फूड में अवेलेबल वेजिटेरियन ऑप्शन बता रही थी जो कि सोयाबीन के फर्मेंटेशन से बनता है।
Ah, there, vegetarian. That one, vegetarian. <laughs> Now we see. Ah, that is a smelly soya bean curd.
Uh, Fermentation has like a different kind of a smell.
<laughs> Yes.
अब मैं जा रहा हूँ फोर्ट के भीतर और यहाँ का टिकट भी सत्तर ताइवानीज डॉलर का है।
तो कोजिंगा की स्टैचू है ये।
कोजिंगा मिंग डायनेस्टी का वही रूलर है जिसने डच और स्पेनिश लोगों से ट्रेड और रूल अपने हाथ में ले लिया। इस फोर्ट में ये जो ईंट लगी हैं ये जावा से लाई गई थी, डचेज ने इसे बनवाया था सेवनटीन सेंचुरी में।
ये जो है फोर्ट जीलैंडिया के नाम से भी जाना जाता है। तीन लेयर्स जो हैं फोर्ट जीलैंडिया की हैं। फर्स्ट फ्लोर पे आ गया हूँ मैं फोर्ट के पहली लेयर पे। चलो देखते हैं। सो, वहाँ पे एक वॉच पॉइंट बना है, शायद मिंग डायनेस्टी का झंडा है।
Anping tower scouting deck है, नाइनटीन फोर्टी फाइव में बना था और उन्नीस सौ पचहत्तर में एक मॉडर्न स्काउटिंग ऐड किया गया था मूवमेंट्स के लिए। सो, यहाँ पे स्पेस बहुत ज़्यादा नहीं है, पर देखने के लिए काफ़ी अच्छा है। बेहतर ढंग से उन्होंने ग्लास कवरिंग की हुई है और दिखाया हुआ है कि पहले हिस्सा कैसा कहाँ से दिखता था। तो ये वेस्ट है, तो ये पुराना वेस्ट की फ़ोटोज़ हैं और ये अभी का व्यू है। ऐसे ही इस तरफ जो है साउथ का है और इस तरफ ईस्ट का है और इस तरफ नॉर्थ है। तो अंदर जो म्यूज़ियम था, गैलरी थी, वो काफ़ी अच्छी लगी मुझे। उन्होंने कलर के फॉर्म में समझाया था कैसे कौन सा कलर जुड़ा हुआ है taiwan के इस फोर्ट की हिस्ट्री से। एक और कमरा है यहाँ पे हिस्टोरिकल गैलरी का, तो वहाँ जाते हैं, देखते हैं।
八六八年七之后的七年，第七年，那个时候已经被战火摧毁的热兰遮堡的样子，而且是彩色的。OK，这个我的我的那个时候没有底片，现在现在小朋友可能不知道底。
सो, अंदर जो है इवोल्यूशन ऑफ Zeelandia Fort बताया गया है। तो इस फोर्ट पे कब कब किसने रूल किया और क्या क्या चेंजेस होते रहे, तो ये है यहाँ पर। और उसे एक बीस पिक्चर्स की सीरीज़ है, उसके थ्रू समझाया गया है। तो अब जो है मुझे लगता है ये हो गया, केवल एक चीज़ नीचे देखने को रह गई है, तो वहाँ जाते हैं, उसको देखते हैं। रेमनेंट्स हैं यहाँ पर फोर्ट के।
ये फोर्ट के नीचे का हिस्सा है। यहाँ एक बोर्ड लगा था, उसको देखने के बाद मैं यहाँ आया। ये जो पार्क है नाइनटीन एटीज़ में बनाया गया और यहाँ पे करीब टेन स्कल्पचर्स हैं अलग अलग टाइम के।
अब मैं इस फोर्ट से निकल रहा हूँ।
यहाँ पर सामने ही एक टेंपल है। सो फोर्ट के पास ये यापिंग स्ट्रीट है जो कि यहाँ की सबसे पुरानी स्ट्रीट है। और यहाँ पे भीड़ देख सकते हैं कितना, मतलब ये टूरिस्टिक प्लेस है।
यहाँ पर ओल्ड tainan कैनाल के बारे में बताया हुआ है, जो कि अब एक हिस्टोरिक साइट है।
सो यापिंग स्ट्रीट से होते हुए मैं आ गया कैनल के ब्रिज पे और ब्रिज के ऊपर हूँ। यहाँ पे काफ़ी अच्छा मौसम लग रहा है, बढ़िया व्यू भी आ रहा है। तो ये व्यू है उस साइड पर, बोट्स वगैरह हैं, कैनल सिस्टम है पूरा और इस तरफ बढ़िया व्यू है। एक यहाँ पर you bike करके सिस्टम चलता है, पर शायद आपको उसके लिए यहाँ taiwan का एक नंबर चाहिए होगा, तब आप आईडी बना सकते हैं और इस बाइक को पर आवर या ट्वेंटी फोर आवर्स के हिसाब से यूज कर सकते हैं।
यहाँ पर एबोरिजिनल कल्चरल चैम्बर है, इसको देखते हैं।
अभी ये जो म्यूज़ियम है अंडर कंस्ट्रक्शन लग रहा है। इसको बिग फेस ब्लेसिंग्स बोलते हैं और इसकी वजह से मुझे सही मैप की लोकेशन पता चली, क्योंकि मैप पे पहले उधर दिखा रहा था, फिर दिखा मुझे कि इसके पास में है फिश के, तो फिर मैं यहाँ आ गया।
दरअसल मैं बस स्टैंड की लोकेशन चेक कर रहा था। बस से हमें इस तरह tainan का सिटी हॉल दिखाई पड़ रहा है। एक बहुत ख़ास चीज़ मैंने यहाँ पर बस में देखी कि एक पैसेंजर जो कि व्हील चेयर पर थे और उनके लिए ड्राइवर और कंडक्टर ने एक स्लैब निकाला, पटरा, और फिर उन्हें बस में चढ़ाया। और शायद जब हम सबका साथ सबका विकास इस तरह की बातें करते हैं तो ये जो एक्सेसिबिलिटी ऑफ पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, यानी कि सबकी पब्लिक ट्रांसपोर्ट तक पहुंच और सुविधाओं तक पहुंच एक बहुत बड़ी चीज़ है।
जिस बस स्टैंड से शुरू किया था वहीं पहुंच गए, वो है सामने मेरा रेलवे स्टेशन। तो चलते हैं वहीं।
इसी के साथ ये वीडियो ख़त्म होता है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.